तो दोस्तों हम लोग जा रहें कहीं घुमने के लिए तो चलिए मेरे ब्लॉग में बने रहें और चलिए मेरे साथ चलिए में वो शुन्दर यहां बैठे कितना क्या दे रहे हैं सोला बतुरा मस्क है लेकिन यहां पानी में पैर भीजने का है आओ आओ मेरे साथ आओ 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 आने का मज़ा कुछ और है यहां अगरे ट्रेन पर चल रहे है यह कितना सुन्दर है लेकिन बैठ दोने तो फूल हो जागा प्लेस लग रहा है ना कि बीच पानी में बैठे हैं कहीं गिर न जाए जील देखके डर लग रहा है और यहां पर हम अपना आइस क्रीम लेकर के बैठे में यह चोकलेट आइस क्रीम पर यहां का सीन काफी सुन्दर है और दोस्तों पहली बार आए हम लोग यहां हजारी वाग में रहते हुए हम लोग आज पहली बार आए हैं चारों तरफ और आप लोग जो भी हैं यहां जारखंड के यहां जरूर आई एक बर क्या बोले यहां पर बहुत अच्छा लग रहा है पर पहली बार हजारी बाग में इतना अच्छा जगा लग रहा है हमको मतलब कैपिटेरिया था पहले लेकिन अब नहीं है अपना और अ यहां पता ने क्यों बंद कर दिया लेकिन बहुत अच्छा लग रहा है यहां और दोस्तों यहांना सब कुछ हील रहा है पटरी भी हील रहा है यह टेबल भी हील रहा है अच्छा लग रहा है और बैठने में इतना डर लग रहा है ना लग रहा है पता नहीं कि नाओ पर बैठे है ऐसा लग रहा है कि नाओ पर बैठे है ओ जो हम लोग डिजनी लेंड गए थे ना और ट्रेन वेंड पर बैठे थे और वो क्या था एक पता नहीं क्या था अजब कि यहां पर वीडियो ले सकते हैं कि नहीं ले सकते हैं आप लोग यहां एक वर जरूर आइए बहुत अच्छा लगता है यह हजारी वाक का इस्टीमर यह हमारा छोला फटूरा रेडी देखें कितना सुंदर लग रहा है तो यह चोला देखने में बहुत ही टेस्टी लग रहा है और देखिए हम चोला बटूरा के साथ अचार भी दिये तो चलो ममी खाओ खागे देखो कैसा है तो ममी अभी खा करके बता रही हूं कि देखिए यह 100 रुपया में इतना बड़ा बड़ा है छोला बटूरा दिया है पूरा भर भर प्लेट दिया है और दो दिया है जिसमें हम लोग दोनों का पूरा अच्छी छेचरा जाएगा ममी ट्राइब करें नहीं पूरऑ तोट पड़ेंगे लिए पबल्क आना चाहों कि अपल भू ह school ले गया है हुंकि पहले ह। कि भ्όσ चेस्टी है बहुत चेस्ट है तो वीडियो बाद में लेते हैं पर खा लेते हैं मेद् ग्रणार क भूल इंब तो कासला अपको लगारा बहुत अच्छा लगारा रात भरेही रहा चाहें कफी लोग है यह ये अर ये गोल्यक्त जो हम लोग घुम के देख रहे हैं कि कहा जाएंगे ये भी अच्छा लग रहा है काफी और यहां का जरुना भी बंध है लोई तो हम आप लोगों को डिखाते जरूर हम आप के लिखाथे जरूर को लेकिन रात कि आने के बजह से हम लोग नहीं बैठें देखें दोस्तों हम लोग आए थे साम को और अभी पूरा अंधेरा हो गया और यह पार्क आठ बज़े तक रात तक खुला रहता है तो जिसको भी आना है वो लोग आ सकते हैं और क्या ब्यूटिफुल लोकेशन है यार तो अब हम लोग जा रहे हैं घर रात में घुमने का मज़ा ही कुछ और है दोस्तों तो आप लोग जरूर आईएगा यहां प्रूप्स कर दोस्तों प्रूप्स